तो मेरे साथ हैं सीपीआई एमएल के नवनिर्वाचित सांसद राजा राम सिंह जी। कैसा लग रहा है? आपने तो बहुत बड़ा झंडा गाड़ा है इस बार एमएल का।
देखिए, काराकाट में संविधान लोकतंत्र को मजबूती प्रदान करने के लिए देश में खेती किसानों के हाथ में रहे, खेती लाभकारी बने और सम्मानजनक रोजगार नौजवानों को मिले, इसके लिए पूरा माहौल एक जनमत संग्रह का था। और शुरू से ही इस मामले में एनडीए की साख गिरी हुई थी और इंडिया गठबंधन की साख बनी हुई थी। तो एक तरह से कहिए कि शुरुआती दौर से ही भाकपा माले की इंडिया गठबंधन की वहाँ एक आंधी चल रही थी।
आपकी लड़ाई थी, एक तरफ थे उपेंद्र कुशवाहा जैसे दिग्गज एनडीए के नेता, दूसरी तरफ पावर स्टार पवन सिंह, दोनों का हवा निकाल दिया आपने।
नहीं, लड़ाई वहाँ थी ही नहीं, दोनों सेकंड के लिए ज़रूर लड़ रहे थे आपस में, उपेंद्र जी और पवन जी। और वो आप वोटों में भी लास्ट में देखेंगे कि जिस तरह से पहले उपेंद्र जी हाफ चरण से ज़्यादा तक लीड किए, आगे रहे, लास्ट के दस चरण में फिर पवन जी आगे हो गए। तो सेकंड के लिए उनके बीच में होड़ थी। फर्स्ट नंबर वहाँ निश्चित था और वो था इंडिया गठबंधन। और आपने मार्जिन भी देखा कि एक लाख पाँच हज़ार का मार्जिन रहा। तो जनमत इंडिया गठबंधन के साथ था, कोई लड़ाई थी ही नहीं।
लेकिन पवन सिंह नहीं होते तब तो लड़ाई हो जाती ना भाई, तो, तो उपेंद्र कुशवाहा पवन सिंह के वोट मिला दीजिए तो पाँच लाख से ज़्यादा होता।
अंक गणित की तरह राजनीति में नहीं चलता है। आप देखेंगे कि पवन सिंह अगर नहीं होते तो उसमें से आधा से ज़्यादा वोट हमारी तरफ आता। ये आप अगर वहाँ गए हो, आपने विश्लेषण किया हो तो साफ साफ, इसलिए इस बार वहाँ पर किसी भी रूप में इंडिया गठबंधन को, भाकपा माले को वो जीतना था।
ना, मैंने अपने रैंडम सर्वे में यही दिखाया था कि पवन सिंह केवल उपेंद्र कुशवाहा का नहीं, राजा राम का भी टिकट वोट काट रहे हैं।
वहाँ चूँकि किसान और नौजवान का मुद्दा था, इसलिए जातियों और पार्टियों का घेरा टूटा हुआ था। इसलिए मैंने कहा आपसे कि कोई मैंने इंडिया गठबंधन हराओ टाइप के हवा नहीं चल रही थी कि पवन सिंह के होने न होने से फ़र्क पड़ता। वहाँ पर एकदम जनमत ने तय कर लिया था कि इस बार हमें भाकपा माले को ये सीट देनी है। और शुरू से ही फ्रॉम डे वन एकदम हवा चल रही थी कि इस बार इंडिया गठबंधन जीतेगा काराकाट सीट पर।
आप मानते हैं कि पवन सिंह के जो फॉलोअर्स हैं वो मजदूर हैं, कि, किसान हैं, बेरोजगार हैं, और वो, वो आपका वोट था।
पवन सिंह कलाकार हैं, स्टार हैं, और मैं उनकी कामना करूंगा कि वे और गायन में ऊंचाई हासिल करें। मेरी शुभकामना इस मामले में होगी। लेकिन जहां तक चुनाव का सवाल है तो ये सवाल उठा वहां पर कि जब देश के लोकतंत्र पर, आज़ादी पर हमले हो रहे थे तो सबसे पहले देश में साहित्यकारों ने, कलाकारों ने, सिनेमा वालों ने पुरस्कार लौटाए। उस समय पवन जी कहाँ थे? तो वो कहीं नहीं थे, उस लड़ाई में वो कहीं नहीं थे। तो ये सवाल वहाँ उठा है। और दूसरी बात है कि मैंने कहा आपसे कि वहाँ किसान और नौजवान के मुद्दे पर, रोजगार और खेती के मुद्दे पर, खेती लाभकारी हो, इस पर व्यापक एकता किसानों में, मजदूरों में, नौजवानों में, महिलाओं में बनी हुई थी और वो इंडिया गठबंधन के पक्ष में था।
आपकी प्राथमिकता क्या है? दो तीन महत्वपूर्ण काम।
पहली बात तो देश में चाहे हमारी इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी तब, एनडीए की सरकार बनेगी तब, तो जो देश का किसान आंदोलन रहा है उसके हम लोग राष्ट्रीय नेता रहे हैं, तो जो मांगे किसान आंदोलन ने उठाई हैं, खेती को घाटे से उबारो, लाभकारी खेती बनाओ, सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट फसलों का दाम तय करो, न्यूनतम समर्थन मूल्य जो स्वामीनाथन कमीशन ने रिकमेंड किया था, तो ये मूल जोर रहेगा। खेती कॉरपोरेट के हाथ में मत बेचो, किसानों के हाथ में रहने दो। खेती आज भी देश में रोजगार सृजन का सबसे बड़ा स्रोत है। और दूसरा ये है कि देश के नौजवानों को सम्मानजनक रोजगार जो, जो 30 लाख खाली पद हैं उन पर अविलंब बहाली हो। तो इसके लिए हमारे अपनी सरकार हो तब भी, अगर एनडीए की सरकार रहेगी तब भी, इन सवालों पर हमारी आवाज़ उठेगी पार्लियामेंट के भीतर से लेकर के बाहर तक। जहाँ तक क्षेत्रीय कुछ मुद्दों की बात है तो ये सोन नहर का इलाका बिहार के कृषि अर्थव्यवस्था की रीढ़ है और हमने ये मांग उठाई है कि सोन नहरों का आज की तारीख में सर्वेक्षण करके आधुनिकीकरण होना चाहिए, निचले इलाके तक पानी पहुंचाना चाहिए और पानी की व्यवस्था के लिए इंद्रपुरी जलाशय का शीघ्र निर्माण हो। तो हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता में क्षेत्रीय मुद्दों में ये बात रहेगी। इसके साथ साथ बारुण बिहटा रेलवे लाइन है, डालमिया नगर उद्योग समूह को पुनर्जागृत करने का सवाल है, या अन्य अन्य मुद्दे हैं, college, engineering college, medical college खोलने की बातें उठी हैं, अन्य भी सवाल उठे हैं, इन पर पहल होगी, बात होगी।
तो आप सुन रहे थे सांसद राजा राम सिंह को, कह रहे हैं कि स्थानीय मुद्दे भी इनकी प्राथमिकता है, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर किसानों के हित को लेकर ये अपनी लड़ाई जारी रखेंगे।